करहर मैदान पतेर RRBPO का इग्जाम होने वाला है तो अपने दोस्तियार जो मेरे भाई बहए बहुत सुपकामना है मेरे तरफ से हमारे भाई बहए बहुत की तरह ही है बिलकुल हमारे साथ ही है कि बैंकिंग इंड़स्ठी में आप आ रहे हैं तो हमारे click बनने वाले हैं आप हमारा ये फर्ज बनता है ज़्या आपको मैं motivate करूँ क्योंकि एक banker हूँ banker घोने के नाते मैं आपको थोड़ा बहुत अगर मेरे से थोड़ा बहुत भी ही saach motivate होते हैं तो एक बन्दा भी मेरे से motivate हो जाता है तो मैं समझ सकता हूँ, जह हम एक्जाम जब देने जाते हैं, तो किस चीज़ का हमें प्रेसर रहता है, यहीं चीज़ का प्रेसर रहता है, क्योंकि हमारी तयारी बहुत अच्छी होती है, लेकिन हमें लगता है, यह हो सकता है, जब मेरा नहीं होगा, तो फिर यह जो लोग है ये क्या कहेंगे ये आपे हावी होंगे हम पे डाउट नहीं होता है ये जो ये जो आप वाद लोग जिनका कोई वैलू नहीं है लाइफ में एक फैमिली को छोड़के जो और सब को जो मैंने गीना इनकी कोई वैलू नहीं है लाइफ में कुछ भी होगा तो एक फैमिली ही काम आता है और कोई काम नहीं आता है तो फ्रेंट्स ये सब चोड़ दीजिए फैमिली कभी प्रेसर नहीं देती है आप याद रखिए गाल हार हालत में आपको एशिप्ट करेगी आप यह देख देखो यह मेरा नी जी अनुवाओ है तो फ्रेंड्स आप बिल्कुल घबराईये नहीं कल एकदम जाक कल जीत के आना है all the best कल आपको जीत के आना है जो भी अभी तक आपने पढ़ाई किया है उस चीज को कल यूटिलाइज करना है कल उस चीज को उस चीज का कल परिनाम देना है और लेन है दोनों काम करना है तो फ्रेंड्स जाईए खुसी मन से जाईए और आज बिल्कुल आपको पढ़ाई नहीं करना है पढ़ाकू बच्चों की तरह जो बच्चे पढ़ाई बढ़ाई करते हैं 24 गंटे उसी में लगते हैं नहीं करना आके जैसे और फ्रेंड्स सबसे करता अचानक से मुझे एक चीज याद आ गया फ्रेंड्स जब भी आप एक्जाम देने जाईए तो कुछ खा के जरूर जाईएगा भूके पेटे कभी ना जाईएगा क्योंकि भूके पेट कभी भी आप एक्जाम सही से नहीं दे सकते हैं आपके पेट भरा रहेगा तो य दूखे नहीं जाना है फ्रेंड्स जो भी हमारे भाई बहुत जा रहे हैं कल एक्जाम देने के लिए उनके लिए बहुत-बहुत सुपका होना है भगवान करे कल आपका एक्जाम बहुत अच्छा जाए और आप आईए बैंग इंडरेश्टी में आपका स्वागत है का एक्जा आपिटाना है भाई भाई बहुत जाए भाई बहुत-द्स जाएवान करे भगवारे भाई ऑटालाँ नहीं एक्जाम जारेश्टी में एक्जाना है डहागत है भगवान करे के लिए गजगत है